बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय, पन्ना धाम की जय, सर्व सुंदर साथ की जय। आप सभी सुंदर साथ जी के धाम हृदय में विराजमान शोभायमान प्राण प्रियतम के कोमल चरणारविंद में कोटान कोट प्रणाम जी। ये शब्द शब्द ना रहे, ये लाइव हो जाएं सुंदर साथ जी। हम सबके जीवन में सच में हम उन्हें प्रत्यक्ष देखकर प्रणाम कर पाए। डे 109, एक सौ नौवां दिन, श्री सिंधी मंथन, सुध ना आसा उमेद, सुध ना प्रेम प्रीत। हमें किसी प्रकार की सुध नहीं है यहाँ पर। पिया जी आपको तो सारा पता है, आप दे दो हम सबको। और इधर हमें भी समझा रही हैं, वाणी ने कितना कुछ दे दिया, अभी तक कोई प्रेम प्रीत की सुध नहीं है हमें। सुंदर साथ जी, इंद्रावती सखी ने मुख अब हमारी तरफ कर लिया है, जो हम कटघरे में खड़ी हैं आज तक, उधर मुख करके समझा रही हैं कि उधर तो मैं बात कराई, अब तुम्हारी बारी है। प्रणाम जी। आइए चलते हैं। अति सुंदर वाणी गायन आपने देखा थंबनेल में कितने सुंदर सुंदर एलिमेंट्स डाले जाते हैं। सुंदर साथ के चेहरे पर वो प्रसन्नता देखने के लिए जो पिया की ओर बढ़ रहे सुंदर साथ हैं, उनके मुखार बिंद पे वो प्रसन्नता देखने के लिए ये सुंदर साथ इतनी मेहनत करते हैं। चरणों में कोटान कोट प्रणाम जी। आइए सुंदर साथ जी चलते हैं। नीता उप्रेती जी अति सुंदर वाणी गायन लेकर आई हैं। प्रणाम जी नीता जी।
प्रणाम।
प्रणाम जी।
सम्पूर्ण सुंदर साथका चरण कमलमा मेरो कोटान कोटि प्रेम प्रणाम। खिलावत प्रकरण चारबाट एउटा भाव राख्न गइरहेको छु। ज्यू जानु त्यो रखो धनी तुम्हारे में, ज्यू जानु त्यो रखो धनी तुम्हारे में, ये कहने को भी न कछु तो कहाँ कहूँ तुमसे, ज्यू जानो त्यों रखो धनी तुम्हारे में, कछु कछु दिल में उपजत सो भी तुम ही उपजावत। कछु कछु दिल में उपजत सो भी तुम ही उपजावत। दिल बाहिर भीतर अंतर सब तुम ही हक जानत। ज्यों जानो त्यों रखो पिया धनी तुम्हारी में। जानो तो राज रखो, जानो तो दल गिर। जानो तो राज रखो, जानो तो दल गिर। या पाक करो हादी पना, या बैठा है महे तक से। ज्यों जानो त्यों रखो पिया धनी तुम्हारी में। श्री Mohammad कहे मैं हक की, खुले मगज मुसाफ कलाम। श्री Mohammad कहे मैं हक की, खुले मगज मुसाफ कलाम। और हक कलाम को खोल सके, जो मिले चौदे तब कतमा। ज्यों जानो त्यों रखो पिया धनी तुम्हारी में। ज्यों जानो त्यों रखो पिया धनी तुम्हारी में। ये कहने को भी न कछु तो कहाँ कहूँ तुमसे। ज्यों जानो त्यों रखो पिया धनी तुम्हारे में, धनी तुम्हारे में, धनी तुम्हारे में। बोलो श्री Prannath प्यारे की जय। प्रणाम।
प्रणाम जी। नीता जी, आपके चरणों में प्रणाम। ऐसे लगता है धनी बहुत मेहरबान है, इतने प्यारे प्यारे गायक कलाकार भी हमारे इस छोटे से मंच को, आपकी गरिमा बहुत बड़ी सुंदर साथ जी, जो भी गायन करने भाव से आते हैं, धनी का बहुत शुक्राना जो इतने सारे हीरे हमें प्रदान किए उन्होंने। आपके चरणों में कोटान कोट प्रणाम जी। अति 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 सुंदर प्रणाम जी। जी आइए सुंदर साथ जी, चलते हैं श्री सिंधी की ओर। एक बात याद करवाना चाहती हूँ, सिंधी के बाद आज जो नए सुंदर साथ हैं जिन्होंने कभी प्रणाम भी नहीं किया आज तक, वो तैयार रहिएगा। आपसे रिक्वेस्ट है, यदि हो सके, यदि कंफर्टेबल हो, अभी से कंफर्टेबल होना यदि शुरू कर सकते हैं तो कैमरा ऑन करके केवल प्रणाम भी करेंगे, वो भी हम सुंदर साथ के लिए आपके दर्शन ही काफी हैं। सिंधी के बाद सुंदर साथ जी आज कार्यक्रम करेंगे इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू सुंदर साथ जी जो यहाँ नए जुड़े हैं। प्रणाम जी। आइए चलते हैं श्री सिंधी की अति सुंदर चौपाइयां और इतना रस घोला है टीका करके हमारे सतगुरु श्री राजन स्वामी जी ने। पहले इतनी मीठी है सुंदर साथ जी कि क्या कहा जाए उसकी मिठास के बारे में, जो महामती जी के धाम हृदय से निकली हैं, और वो भी उपसंहार बोला जाता है इनको। खिलवत परिक्रमा सागर और श्रृंगार के बाद सिंधी को बोला जाता है। बहुत सुंदर। सुख सुध ना सुख कांद जा, परम हमारी ओर मुख हो चुका है इंद्रावती सखी जी का। क्या कहती है? सुध ना सुख कांध जा, हमें कांध के सुख की, अपने पिया जी के सुख की, प्रियतम के सुखों की सुध ना धनी इश्क, परम धाम में रहते हुए भी हमें धनी के अनंत आनंद और प्रेम की वास्तविक पहचान सुध नहीं थी हमें, ना उन सुखों की और ना धनी के इश्क की हमें कोई पहचान नहीं थी। सुध ना असा लाड जी, हमें श्री Rajji कैसे लाड देते हैं, कैसे प्रेम करते हैं हमारे साथ, केहड़ा पारे हक, किस प्रकार से पूर्ण करते हैं हमारी सारी इच्छाओं को। और इच्छा कहते वहां होती है सुंदर साथ जी जहां अपूर्णता होती है।
इसीलिए परम धाम में इच्छा होने से पहले ही पूर्ण हो जाती है। कहते दिल में आती नहीं, वो पहले पूर्ण होती है, क्योंकि वहां अपूर्णता है ही नहीं। यहाँ कोई चीज ना हो तो उसी की तो इच्छा होती है ना कि ये नहीं है, ये मेरे पास हो जाता तो कितना अच्छा होता। वहां पर ऐसी कोई बात ही नहीं है कि ना हो और हमारे दिल में इच्छा है कि ये मेरे पास होता। हम तो पहले ही अंदर से भरे पड़े हैं इश्क ले ले के पिया जी से, इतने भरे पड़े हैं कि कहा इश्क आपका नहीं हमारा बड़ा है। सुंदर साथ जी, इससे पता लगता है कि कितना भराव है अंदर इश्क का, पता ही नहीं लगता पिया के दिल में और मेरे दिल में कोई फर्क ही नहीं है। वहां पे ये भी नहीं पता कि उनके दिल से मेरा दिल प्रवाहित हुआ है, उसी का निकला हुआ अंग है हमारा दिल, उसी दिल में समा जाते हैं। हमें कुछ नहीं पता, बस हमें ये पता है मेरा दिल इश्क से भरा हुआ और पिया सबसे बड़ा मुझे दिखाई दे रहा है। पिया के मुख से जैसे ही आता है मेरा इश्क सबसे बड़ा, सारे माइक वो और सारे सब माइक्स स्पीकर लगे हुए इधर उधर सारे बोलने लग जाते हैं मेरा इश्क बड़ा, मेरा। एको हो रही है पिया की आवाज ही हमारे अंदर के हृदय से एको होकर बताई गई। और धनी क्या कहते हैं, तुमने इश्क मांगा जबकि मंगवाया मेरे पिया ने, पर क्यों? ये दोष नहीं कि पिया आपने ही तो मंगवाया था, क्यों मंगवाया? What was the mega reason behind that? महाकारण। कारण हम ले लेते हैं कि हमें ये और ये दिखाना था, महाकारण मेहर का दरिया सुंदर साथ जी दिल में लिया, तब ये दिखाने का खेल, दिखाने का ख्याल, खेल देखने का ख्याल रूहों के दिल में उपजा जब उन्होंने लाड का दरिया दिल में लिया। सुंदर साथ जी, वो लाड के दरिया की एक एक बूंद हमारे हृदय में प्रवाहित करना चाहते हैं ताकि ये सूखा ना रहे। वैसा भराव जब तक यहाँ नहीं आ जाता ना, जैसे वहां भरे हुए थे, शून्य से शुरू करके उस स्थिति तक पहुंचना है सुंदर साथ जी। जब फिर से कहें कि पिया हमने अर्जित किया, पिया आपसे ही किया, पर हमने अर्जित किया, आपने अर्जित करवाया पिया जी। अब शून्य नहीं है हमारे दिल में, इश्क की शून्यता हमारे अंदर नहीं है, भले आपने दी पर आई। अब यही तो दिखाना था कि मेरे पास है पूरा, मैं देता हूँ, वो तो हमें समझ में आ गई, पर ले हम नहीं पाए। सुंदर साथ जी, ऐसी रहनी करके दिखानी है कि पिया स्वयं आकर उड़ेल देंगे पूरा का पूरा इश्क हमारे अंदर, क्योंकि पूरे से कम तो वो देते ही नहीं है।
धीरे धीरे अर्जित करना पड़ेगा, पूरा मिलेगा। परम धाम में रहते हुए भी हमें पहचान नहीं थी, हमें ये भी पता नहीं था कि श्री Rajji किस प्रकार हमारी प्रेममयी लीला को पूर्ण करते हैं। हमें कोई ज्ञान नहीं, हम तो गर्क रहती थी, गलतान रहती थी, मछली को कुछ पता नहीं कि प्राण है उसका, ये जो जल है उसके प्राण है, उसको पता ही नहीं था। जल से बाहर निकाला गया तो तड़पेगी, तब पता लगेगा कि जल की वैल्यू क्या थी। हमने जल तो ले लिया सुंदर साथ जी यहाँ पे, पर मोह सागर के जल में हम प्राण ढूंढ रहे हैं, वहाँ पे सुख ढूंढ रहे हैं, वो नहीं मिलेगा। कुछ ना कुछ इस माया में आता ही रहेगा और हमेशा आता रहेगा सुंदर साथ जी, वो नहीं रुकने वाला। अंदर की परिस्थिति बदल सकती है और उसको केवल एक बदल सकता है, हमारी ब्रह्मवाणी, हमारे सतगुरु का आशीर्वाद, उनके चरणों का प्रताप बदल सकता है हमारे भीतर की अवस्था को। और जैसे ही भीतर में चेंजेस आने शुरू होते हैं ना, ये संसार उनके लाड़ का उत्सव, मेहर का उत्सव ऐसे लगता है कि धनी का हाथ पकड़ के अब इस खेल को देखना शुरू किया है। एक्चुअली में पहले तो इसी में ऐसे लग रहा था खेल रहे हैं, तब पता लगता है we are not part of this, we are not playing this, हमें दिखाने लाए हैं। हम देखने लग जाते हैं धनी की नजर से, फिर वो खेल दिखाते हैं। वहाँ नजर में नजर डाल के रखी है धनी के, सोचिए सामने पूरी हम सारी परातम, वहाँ पे हम सबके मूल तन पर आत्म पिया जी के सामने बैठे हैं, किसी की ओर पीठ नहीं होती सुंदर साथ जी, सेंटर में बैठे हैं, पर जो सखियाँ पीछे हैं पीठ उनकी तरफ भी नहीं है। ऐसी परमधाम की भूमिका है। यहाँ से लगता है कि इधर मुख, इधर पीठ, इधर लेफ्ट, उधर राइट, उधर उत्तर, उधर दक्षिण, वहाँ पे ऐसा नहीं होता है। यहाँ समझाने के लिए सब कहना पड़ता है। उन सखियों की ओर भी मुख ही होता है। हम सारी सामने बैठी हैं पिया जी के, कितना सुंदर वो दृश्य है मूल मिलावे का। सबने पिया की नेत्रों में नेत्र डाले हुए हैं, पर विडंबना ये है कि इस बार उन नेत्रों से इश्क नहीं ले पा रही हम, क्योंकि हमारी नजरों को अपनी नजरों से खींच कर अपने दिल में ले गए हैं। दिल का दृश्य नजरों में दिखा रहे हैं सुंदर साथ जी, दिल के पर्दे पर ये खेल दिखा रहे हैं इस बार।
दिल के पर्दे पे तो इश्क की लीला हुआ करती थी, पर अब ये माया का खेल अपने हृदय पटल पर दिखा रहे हैं। कैसे वो दिल का पर्दा हमारी नजरों को अपनी नजरों से अलग कर ही नहीं सकते। क्या करें, खेल दिखाने के लिए भी अपनी ही नजरों में नजरें डाली हैं। ये नहीं कि इधर देखो पर्दा लगा देते हैं, उधर टीवी लगा देते हैं, वहाँ देखो, मेरी तरफ नहीं, हो ही नहीं सकते अलग। क्या करें सुंदर साथ जी, 24/7 यहाँ कहने के लिए हमारी ही तरफ देख रहे हैं 24/7। हमारी परातम के मुखार बिंद कैसे बदल रहे हैं इस खेल में। जब ये जीव प्रभावित होता है, उससे आत्मा के माथे पर हल्की सी वो आती है, उस, उससे परात्म के चेहरे पर वैसा हल्का सा भाव दिखाई देता है। हर भाव को पढ़ रहे हैं पिया जी, हर भाव को देख रहे हैं, कब मुस्कुराहट का और कब दो भाव, कब मुस्कुराहट का और कब उदासी। और उदासी भी किसके लिए? धनी के लिए नहीं, माया के लिए। कैसा लगता होगा, मैं 24 घंटे सातों दिन 365 दिन यहाँ के हिसाब से इनकी, इनकी ओर देख रहा हूँ, इनके भाव पे उदासी आई भी इनके मुख पे, तो वो मेरे लिए नहीं थी। मैं कब से इन्होंने मुझसे बातें नहीं की हैं, कब से मेरे से बात नहीं हुई तुम्हारी, और तुम उदास हुई भी तो माया के लिए हुई। कैसा लगता होगा, सोच के देखिए। हर बार अपने ही, अपनी तरफ ही कैमरे का एंगल हमने सेट किया है, मैं दुखी, मेरा ये, मेरे परिवार में, मेरी समाज में नाक कट गई, मेरा ये हो गया। हर बार अपनी तरफ ही एंगल कर रखा है। कभी एंगल उनकी तरफ भी सेट करके देख लीजिए, उन पे क्या बीत रही है सुंदर साथ जी, कैसा लगता होगा उनको। उदास होना है तो धनी के लिए उदास होना सीखिए, माया के लिए उदासियाँ कर कर के कितने जन्म खो दिए, अब ये भी ना बीत जाए। अब पिया की उदासी, एक आँसू अगर निकल गया यहाँ पे, ट्रू आँसू जो होता है ना, सच हो, जो बिल्कुल उसमें कोई मिलावट ना हो, माया के दुख से दुखी होके नहीं निकालना वो सुंदर सा। पिया के विरहा में सच में अंदर कोई और सूक्ष्म रूप से कुछ नहीं छुपा हुआ, उसके पीछे की वजह मेरे, उसके पीछे की वजह जुदाई है, उसके पीछे की छुपी हुई वजह कोई और नहीं है कि आज मैं माया से दुखी हूँ तो तेरी जुदाई मुझे साल रही है, वो नहीं चलेगा।
शुद्ध शुद्ध विरहा बोलते हैं ना, एक आंसू यहाँ टपकेगा अगर तो वो आत्मा पे भी हल्की सी झलक उसकी दिखाई तो जरूर देगी। परातम भी उसको बताएगी, पिया जी को उनके मुख से पता लग जाएगा आज इसकी प्रतिबिंब स्वरूपा आत्मा ने जो तन धारण किया, जो जीव पर अधिष्ठान बनाकर ये बैठी है, आज उसने एक आंसू निकाला है मेरे विरहा में। ओहो, कैसे नहीं आ जाएंगे सुंदर साथ जी। शुरू करना है अब, और ये करना नहीं पड़ता, ये, ये, ये करने से होता भी नहीं है। अगर हम कहें जबरदस्ती आंसू निकालने, वो निकलते भी नहीं है। जैसे कहते हैं ना, प्रेम किया नहीं जाता है, हो जाता है। विरहा किया नहीं जाता है, जबरदस्ती नहीं कर किया जाता। विरहा होने लगता है, उसको रोका नहीं जा सकता, फिर ना उसको किया जा सकता है ना उसको रोका जा सकता। वेटिंग वाली जो अवस्था है ना, उसको विरहा कहते हैं, सिंपल शब्दों में। जब एक्चुअल वेट स्टार्ट हो जाएगी ना, ना तो उसको रोका जा सकता है, ना उस अवस्था की तरफ स्वयं को धकेला जा सकता है। सुंदर साथ जी, बहुत सुंदर प्रोसेस है ये, अति सुंदर। वाणी से प्यार करते करते मूल स्वरूप सुंदर साथ जी, मूल वाणी से जुड़िए। किसी भी तन का आड़ा हटा के एक बार जुड़ के देखिएगा, कोई तन दिखाई नहीं दे रहा, मेरे सतगुरु का तन भी दिखाई नहीं दे रहा। मूल स्वरूप, आवेश स्वरूप शुद्ध, उनकी तरफ मेरी नजर मेरे सतगुरु ने की है कि उधर देखो, मेरी तरफ मत देखो। देखिए, एक बार ट्राई कीजिए। वाणी के साथ निस्बत का जो कनेक्शन है ना हमारा, वैसे बातें उनकी पढ़ के देखिए, निकालने नहीं पड़ते आंसू, स्वतः पहले बाहर बहते हैं। जब बाहर बह बह के थक जाते हैं तो फिर उनका झरना अंदर की ओर फूटता है, बाहर की धारा बंद हो जाती है, फिर अंदर फूटता है जो किसी को दिखाई नहीं देता। किसको पता होता है, या तो स्वयं को या धनी को पता होता है कि ये अंदर से बिलख रही है, अब बाहर किसी को पता नहीं लगता। और जब वो झरना अंदर फूटता है ना, तो वो रुकता नहीं है। सुंदर साथ जी, माया के काम करते करते उस झरने की धारा को रोका नहीं जा सकता, बाहर तो रुकना पड़ता है।
पर अंदर कौन रोकेगा? पिया चाह रहे हैं ये भये, क्योंकि उनके आने का समय हो चुका है। उस क्षण को कोई नहीं रोक सकता। जो तिनके आंखों के आगे है ना, वो विरहा के आंसू उन तिनकों को गला देते हैं, जला देते हैं, भस्मीभूत कर देते हैं उन तिनकों को, चाहे वो विकारों के तिनके हों, चाहे मोह के तिनके हों। विरहा के आंसुओं में वो अग्नि होती है जो उनको जला के राख कर देती है। करना नहीं पड़ता, स्वतः स्वचालित होता चला जाता है। आप चाहो भी, कोई चाहे भी तो इसको रोक नहीं सकता उसके बाद कि ये माया में वापस आ जाए, ये ऐसे कार्य करने लग जाए, नहीं कर पाएगी। लाख जोर लगा ले कोई, वो स्वयं भी चाहे वो जीव वो नहीं कर पाएगा, वो चाहेगा ही नहीं। वो तो चाहेगा उसकी ओर बढ़ना सुंदर साथ जी, जिसके लिए वो जन्मों से तरस रहा है। बहुत सुंदर अवस्थाएं हैं, हमारे परमहंस निकले हैं इनमें से, हमें भी जाना है उस मार्ग पे, हम बने ही उस मार्ग पे जाने के लिए हैं। सुंदर साथ जी, हमने मानव जन्म इस बार इसीलिए लिया है कि उस मार्ग पे जाना है हमने। रोम रोम विच वास सजन दा, सोना जाग निरास सजन दा। मेरे रोम रोम में बसते हो पिया, ये जागनी रास आपका इतना सुंदर है जो मैं जाग के खेल पा रही हूँ, आपको पहचान के कि मेरे सामने रास करने वो खड़ा है, मैं जिससे अलग नहीं हूँ, अपने ही हृदय से मुझे निकाल के मेरे साथ रास कर रहा है। अब मुझे पता है तेरे रोम रोम में से निकली हूं मैं, और मेरे रोम रोम तुझसे बना है, मैं तेरा तन हूं, मेरे रोम रोम में बसते हो पिया। रोम रोम विच वास सजन दा, ओ सोना जाग निरास सजन दा। तुर पईयां हुण तेरे घर नूं, तुर पइयां मतलब चल, चल पड़ी हूं अब मैं, अब मैंने चलना शुरू कर दिया है तेरी तरफ, अब मुझे कोई नहीं रोक सकता, ये माया मुझे पीछे नहीं खींच सकती, अब मेरे कदम बढ़ चुके हैं तुम्हारी तरफ। तुर पइयां हुण, पहले लगता था तेरे घर जा रही हूं, अब जब चल पड़ी तो पता लगा तुर पइयां हुण अपने घर नू, छड़ नी सकदी तेरे दर नू। अब मैं अपने घर जाने के लिए निकल पड़ी हूं यहाँ से, ये मेरा घर नहीं है, बाहर से घर नहीं छोड़ना ये वाला, अंदर की यात्रा मेरी शुरू हो चुकी है, अब कोई नहीं रोक सकता इसको। चल पड़ी हूं अब मैं। हर सुंदर साथ चल पड़ा है, सुंदर साथ जी रोज दोहराइए, चल पड़ेंगे हम। एक कदम तो सबने बढ़ा दिया उसकी राह की ओर। तुर पइयां हुण अपने घर नू हो, छड़ नी सकदी तेरे दर नू, दुनिया पई गल्लां बनावे, दुनिया पई गल्लां बनावे, पर मस्ती मैं फिरदी। दुनिया बहुत बातें बना रही है, ये क्या कर रही है, ये ऐसे है, गोपियों की भी बड़ी बातें बनाया करती थी दुनिया, हमारी भी बड़ी बातें बना रही है, पर मैं तो उसकी मस्ती में गर्क हो चुकी हूँ, मुझे दुनिया की बातें सुनाई नहीं देती। I am deaf and dumb now, मुझे माया का कुछ दिखाई नहीं देता, कुछ सुनाई नहीं देता, कुछ बोला नहीं जाता माया के बारे में, मैं गूँगी बहरी हो चुकी हूँ दुनिया की ओर से। दुनिया पई गल्लां बनावे, पर मस्ती मैं फिरदी, जदों दिल च मेहर सागर लहरावे, ताइयों मस्ती मैं फिरदी। मेरे दिल में मेहरों का सागर लहराता हो तो मस्ती उसकी आएगी क्यों नहीं सुंदर साथ जी। जब पिया आप प्रेम उपजावे, तभी मस्ती मैं फिरदी। जब वो खुद ओ आपे प्रेम उपजावे, ओ आपे मस्त बनावे, ता मस्ती मैं फिरदी। मस्त बना देंगे पिया, आ जाओ प्रेम के वृत्त में। उनके प्रेम के सर्कल में, दायरे में एक बार प्रवेश कर जाओ, फिर नहीं कोई निकाल सकता। सुंदर साथ जी, किसी में बल नहीं है, एक बार ये जीव बल पकड़ के एक बार इतना बल पकड़ ले कि किसी की परवाह ना हो, अब मैं चल पड़ी हूं उस राह पे, अब मुझे कोई नहीं रोक सकता, कोई मेरा ईमान डिगा नहीं सकता, कैसी भी मुश्किलें आए खींचती रहे पीछे से, पर इतना बल आ चुका है कि इस रास्ते पे कदम दर कदम डग भरते जा रहे हैं, पीछे कितना कुछ खींच रहा है कोई फर्क नहीं पड़-, पड़ता। आयरन लेडी, आयरन विमेन, ये आत्मा की ओर जीव बढ़ता जा रहा है। लौह पुरुष, लौह लोहे का बन जाता है ना सुंदर साथ जी, वैसे बढ़ते जा रहे हैं, अब कोई नहीं रोक सकता हमें। मस्त बना देंगे पिया, आ जाओ प्रेम के वृत्त में। कैसे आएंगे उनके प्रेम के वृत्त में, कैसे? आ जाओ वाणी के वृत्त में, आ जाओ चितवन के वृत्त में। बस सुंदर साथ जी ब्रह्मवाणी और चितवन और हर समय पिया में लगे रहना। आ जाओ सेवा के वृत्त में और समर्पण के वृत्त में, फिर नहीं कोई रोक सकता। जब हर घड़ी हर पल समर्पण, सेवा, ब्रह्मवाणी, चितवन, चर्चा, हर समय तेरा जिक्र मेरे दिल में चलता है ना, कोई नहीं रोक सकता। सुंदर साथ जी कैसे श्रृंगार सज के बढ़ती जा रही है मेरी आत्मा, और अब तो ऐसा लगता है जीव भी आत्म स्वरूप जैसा ये जीव प्रथम बहिश्त में लगा करेगा ना, प्रथम बहिश्त में परात्म जैसा हूबहू दिखाई देगा, वो आज भी दिखाई देगा। जीव टल होसी आत्म का अर्थ क्या है? आत्मा परात्म की प्रतिबिंब स्वरूपा है सुंदर साथ जी, यानी हूबहू परात्म जैसी दिखाई देती है वो। और ये जीव कैसा दिखाई देगा? परात्म जैसा। प्रथम बहिश्त में कैसे, हाउ, अचानक से नहीं दिखाई देने लग जाएगा। आज आत्मा का श्रृंगार इसको करना पड़ेगा। जीव टल होसी आत्म, बिल्कुल आत्मा का श्रृंगार ये सजेगा तब बैठेगा प्रथम बहिश्त में, परात्म जैसा दिखेगा। पहले आज दिखना पड़ेगा, रहनी ऐसी अपनानी पड़ेगी। श्रृंगार सुंदर साथ जी कोई मन में सोचते रहो झांझरी पहन रहे, घुंघरी पहन रहे, बाहर के श्रृंगार नहीं है ये। जीव को मिठास का, रहनी का, समर्पण का, सेवा का, प्रेम का श्रृंगार सजना पड़ेगा। ये है इसकी झांझरियां और घुंघरियां, इनकी चमक, इनकी खनक सुनाई देती है। अपने आप आत्मा का श्रृंगार सजता चला जाता है। बाहर से ये भी अलंकार ही बताए हुए हैं।
अंदर मीनिंग कुछ और ही है सुंदर साथ जी, छुपे हुए भाव पिया ने वाणी में बताए हुए हैं। हम मन में सोचते हैं हमने ये पहन लिया, हमने वो पहन लिया, सज गया श्रृंगार। रहनी के श्रृंगार इस जीव को सजने पड़ेंगे। सुंदर साथ से प्रेम मस्ट है, मस्ट। कहते मेरे चरण कमल तुम निहारती हो और मेरी चरण कमल के नख में ही वो ही सुंदर साथ है जिससे सबसे ज्यादा घृणा करती हो। तुमने देखा नहीं मेरे चरण कमल को निहारते हुए, तुमने मेरे उस रोम को नहीं देखा, वहाँ वही सुंदर साथ तुम्हें दिखाई देगा जिसके साथ तुम विवाद करती हो। मेरे तन है मेरे सुंदर साथ, नहीं जा पाएँगे सुंदर साथ जी जब तक आपस में यहाँ मूल मिलावा नहीं बना लेते तब तक नहीं जाएँगे। जब तक हृदय हृदय से गलबैयां नहीं डाल लेता, मंजिल बहुत दूर है। इसलिए प्रेम कीजिए, प्रेम फैलाइए, प्रेम की तरंगे सारे ब्रह्मांड में फैल जाएँगी, कवर कर लेंगी, आवरण डाल देंगी ना, तब कुछ हो पाएगा। और पहली प्रायोरिटी वाणी में भी लिखा हुआ है, पहले मोमिनों के साथ होगा। सबके लिए प्रायोरिटी लाइन जो लगाई हुई है ना, कई मंदिर होते हैं वहाँ पे प्रायोरिटी की पंक्ति लगाई होती है, इनको दर्शन पहले कराने हैं क्योंकि वो सेठ लोग हैं, वो बहुत चढ़ावा देते हैं। हम वो सेठानियाँ हैं सुंदर साथ जी, हम उनके निस्बत से बंधे हुई सेठानियाँ हैं। हमारे लिए वो प्रायोरिटी लाइन लगाई, पहले इनको होंगे फिर बाकियों को मिलेंगे। प्रेम की तरंगे भी हमारे अंदर आएँगी। हम गोपियाँ हैं सुंदर साथ जी। एक ही प्रार्थना, सबसे प्रेम कीजिए, ऐसा ना हो कि हम गुनाह के पात्र बन जाएँ, उनका कुछ नहीं जाएगा। हमें वाणी का पता है, पता होते हुए भी किसी भी बहस का पार्ट ना बने। जहाँ प्रेम होता हो बढ़ चढ़ के भाग ले सुंदर साथ जी। कभी भी किसी वाद का शिकार मत बने, किसी वाद का भाग मत बने, चाहे वो व्यक्तिवाद हो, चाहे स्थानवाद हो, चाहे कोई भी हो, सोशल मीडिया वाद हो, anything, we are not part of that. जहाँ से पिया के बाण दिल को लगते हो जरूर सुनिए, तन को छोड़ दीजिए, अंदर आती, अंदर से आती हुई वाणी को जरूर सुनिए, बंधे ना रहिए सुंदर साथ जी। स्पेशली यहाँ से, इस जूम से भी बंधे मत रहिए। I request, सबको सुनिए जहाँ जहाँ से पिया की वाणी निकलती है और दिल को छेद जाती है, जरूर जरूर सुनिए और अपने हृदय को उतारिए। Main purpose is to transform our life now, ताकि ऐसे कदम रखें, इतने सुदृढ़ कदम पिया की ओर बढ़े, कोई रोक ना पाए उसको, मैं स्वयं भी रोक ना पाऊँ।
मेरा जीव भी रोक ना पाए, कोई माया भी रोक ना पाए इसको। ऐसे सुदृढ़ ईमान वाले कदम उनकी ओर बढ़ाने हैं। पूर्ण समर्पण वाला कदम जब बढ़ता है उसको कोई पीछे नहीं खींच सकता। सुंदर साथ जी बहुत बहुत सुंदर है। कबीर जी बड़ा सुंदर कहते हैं, ये जीवन मिला है ना, राम को राज से रिप्लेस कर लीजिएगा इसमें। लूट सके तो लूट ले राम नाम की लूट, राज नाम की लूट कर लीजिएगा। पाछे फिरे पछता प्राण जाही जब छूट। पीछे भी जीव बड़ा पछता पछता के आया है बेचारा, प्रथम बहिष्ठ का अधिकारी बन सकता था, अब कहाँ सातवीं या फिर आठवीं में, आठवीं में ही जाना होगा। सातवीं में तो वो जाएँगे जिन्होंने उनका संदेश जिन जीवों ने फैलाया होगा, उनमें रहता तो शायद पहली में ही होता। कहाँ पहली कहाँ आठवीं में जाएगा। अब वो जीव रोता होगा, पछताता होगा, अब ये जीव नहीं पछताएगा क्योंकि ये जाएगा पिया की ओर, ये टल होसी आत्म हो जाएगा, ये श्रृंगार सजेगा आत्म जैसा और वैसा लगेगा अभी से जैसा इसको प्रथम बहिष्ट में दिखना चाहिए। आप सबके चरणों में कोटान कोट प्रणाम जी। कोई भी भूल चूक त्रुटि हो, बहुत सारी होती हैं सुंदर साथ जी इस जीव से, क्योंकि इसको कोई ज्ञान भी नहीं है। शून्य सखी बेचारी जिसने पूरी वाणी भी नहीं पढ़ी हुई अब तक। आपके पेशेंस को, आपके धैर्य को प्रणाम सुंदर साथ जी। बस अपने अंदर इतनी कैपेसिटी रखिएगा कि बार बार मैं भूले करूं, आप माफ करते जाइए। प्रणाम जी।